हेलो वेल्कम डूम यूटूब चैनल नूरी जायका और आज मैं आपको बताने वाले हूं दो तरकी की समर ड्रिंक रिफ्रेशिंग समर ड्रिंक बना बता रही हूं आपको और आप इसे मिंट लेमन जूस भी कह सकते हैं तो इसे मैंने मिंट इनी पुदीने से बनाया है अपके बाद मैं करूँगी क्या इस तरह से दोलुगी सब्समें जाथा तो आप लूझा नाय सैड़ा अशन, कर लेना अचा के रहनी की मतिने नहीं रहनी चाहिए लिए यह बिना मिर्च वाला है सिर्फ पुदीना पीसा है मैंने इसमें तो अब जो है करना क्या है एक पैन ले लेना है और पैन में मैंने आधे गलस पानी डाला है और इसमें मैं आधा किलो शुगर एड़ करूंगी तो यह देखे शुगर को मेंट होने दे और इसे बॉइल आने यह देखे यह बॉइल हो चुका है अब यह है इसमें मैं डालूंगी सिर्फ जो पुदीना पिसा हुआ था मिर्च वाला नहीं सिर्फ पुदीना वाला इसमें मैं डाल दूंगी और इसे 15 से 20 मिनाट इसे उबालेंगे boil करेंगे और उसके बाद इसमें मैं एड करूँंगी एक चमच सेंदा नमक ब्लाइक सॉल्ड इसे कहते हैं और मैं एक चमच भॉल्ड मिरूर्च पाउडर करूँगी एक चमच मैं सौ्फ अड़ कर रही हूं और एक चमच मैं भुना हुव जीरा कुप से दर-दरा पौडर करकर मैंने मिक्स कर दिया है और ये देखे मैं लेमन जूस डाल रही हूँ एक चमज के अप्रॉक्स एड करना है अब इसे ठंडा होने के लिए डाल देया ये ठंडा हो चुका है अब ये देखे ये तो मीठे वाला है सुलूशन जो बनकर हमारे पास रेडी हो गया है ये एक मैंने आपका बिल्कुल चल जाएगा फ्रीज में रखकर आप जब भी भी कोई में माना आते हैं तो आप इसे जटपट बनाकर सर्व कर सकते हो को एज रिफ्रेशिंग डिंक ये सच में रिफ्रेश कर देता है माइन को भी और आपको भी इदम रिलाक्स कर देगा तो देखे मैं आपको बताती हूं बनाना आपको कैसे है बिल्कुल ईजी है एक ग्लास मैंने इदम ठंडा पानी ले लिया है फ्रीज का इसे फ्लेवर औ कर बड़े चमच में डाल रही हूं वह मीठे वाला जो बनाया था पुदीना का सॉल्यूशन उसे डालना है आप यह ज़्यादा चटपटा और मीठा पसंद करते हो तो आप डेर चमच डाल सकते हो तो यह देखें अच्छे से मिक्स कर लें और मैं एक आइस क्यूब डाल र यह देखें बहुत ही आसानी से रेड़ी हो गया एक और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है तो यह आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाक कर दें शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर लें यह आपने अवी तक नहीं किया है तो और चलिए अब मैं आपको को बताती हूं दूसरी डेसीपी तो दुसरा जो ड्रिंग आपको बनाना है वो कैसे बनाना है बिल्कुत से चैला है आपको पाणी थंदा ही लेना है फ्रिच का और इसमें मैं डालूँगी वो पुदीने का मिर्च वाला जो हम लोगों ने ग्राइंड करा था मिर्च और पुदीने को ग्राइंड करा था उसे मैं डाल रहे हूं दो चम्मच और इसे अच्छे से मिक्स कर लें इसमें मैं डाल रही हूं हाफ चम्मच यनिकी आधा छोटा चम्मच मैं काला नमक डाल रही हूँ इसे सेधा नमक भी कहते हैं और उसके बाद जो है इसमें मैं निम्बू का जूस डाल रही हूँ लगबग डेड़ से दो चम्मच आप चाहें तो इसमें शुगर एड़ कर सकते हो एक चम्मच मैंने एड़ नहीं किया है क्योंकि यह ऐसे भी अच्छा लगता है और शुगर डाल के भी अच्छा लगता है तो बस यह बनकर रेड़ी हो गई है इसमें बस करना क्या है कि आईस क्यूब डाल देना मैंने एक डाला है आप चाहें तो एक से ज़्यादा डाल सकते हो पुदीने की लीव डाल दें पती डाल दें एक लेमन स्लाइस डाल दें और बस यह रेड़ी हो गई जटपट से हमारे दूसरी रिफ्रेशिंग मिन्ट लेमन ड्रिंक रेड़ी हो गई है और आप इसे इस तरह से खुद पीजे और दूसरे को भी पिलाए एंज़ाइ किजे आपको मुझसे कोई रेसिपी बनवानी है या आपको कोई कन्फ्यूजन रहता है मेरी रेसिपी से रिलेटर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं थैंक यू पर वाचिंग मैं वीडियो